क्या आप भी चाहते हैं बस एक ऐसी चीज़ जिसको आप लें और सर के बाल से लेकर पैरों के नाखून तक सब जवान हो जाए? एक ऐसी चीज़ जिससे हमेशा आप फिट रहें, ना हेयर फॉल हो, ना बाल सफ़ेद हो, ना आँखों की रोशनी कम हो और ना ही थकान रहे और ना ही वीकनेस रहे। स्किन की कोई बीमारी ना हो, स्किन पर हमेशा ग्लो रहे, स्किन डल ना हो, टाइम से पहले आप बूढ़े ना हो, लिवर अच्छे से काम करता रहे, किडनी अच्छे से चलती रहे या मधुमेह या डायबिटीज़ जैसी बीमारी तो कभी भी ना हो, ब्लड शुगर लेवल हमेशा कंट्रोल में रहे, पेट की कोई बीमारी ना हो, डाइजेशन सिस्टम अच्छा रहे, ब्लड फ्लो अच्छे से होता रहे, शरीर में किसी भी तरह की कोई कमी ना हो। तो आज मैं आपको बस एक चीज़ बताऊंगी, तो वो है आंवला। आंवला यानी indian gooseberry. Amla खाने से इम्यूनिटी इतनी बढ़ जाएगी कि बीमारियां आपसे दूर भागेंगी। जब आप बूढ़े हो जाएंगे, बाल सफ़ेद हो जाएंगे, तब भी एनर्जी की कोई कमी नहीं होगी। एक ऑरेंज में यानी संतरे में जितनी vitamin c होता है, आंवले में उसका 20 गुना vitamin c होता है। एनर्जी का भंडार होता है आंवला। लोग immunity immunity जो करते हैं उनके लिए वरदान होता है आंवला। इम्युनिटी का बाप है यह फल। डायबिटीज़ वाले तो इसको ज़रूर देखें। डायबिटीज़ वालों को आंवला ज़रूर खाना चाहिए। सभी लोगों को आंवला खाना चाहिए, लेकिन डायबिटीज़ वालों के लिए तो ये मस्ट है। ये ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है और इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ किस किस तरीके से आंवले को लेकर इम्यूनिटी को बढ़ाया जा सकता है। तो सबसे पहले इस तरीके से हम आंवले को कट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह बहुत ही आसानी से ये कट हो जाता है। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने आंवले को काट कर तैयार कर लिया है। इसको ऐसे ही सुबह खाली पेट आपको चबा चबा कर खाना है, पूरा एक आंवला। लेकिन अगर आप इसको इस तरह से नहीं खा सकते तो मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ कि आपको किस तरीके से इसको खाना है। अब हम एक ग्राइंडर ले लेंगे जिसके अंदर आंवले को ऐड कर देंगे और साथ में डालेंगे एक ग्लास पानी, यानी एक ग्लास पानी के साथ इस आंवले को हम ग्राइंड कर लेंगे। तो चलिए इसको ग्राइंड कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा आंवला का जूस बनकर तैयार है। आपको सुबह खाली पेट इस जूस को पीना है और अगर आप इसको बिना छाने नहीं पी सकते हैं तो आप चाहें तो इसको छान कर भी पी लीजिए। आंवले के जूस को छान कर भी इसके बहुत सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं। और अगर आपके एरिया में आंवला आपको नहीं मिल पा रहा है तो आप इस आंवले का पाउडर भी खरीद सकते हैं। आंवले का पाउडर रात को एक चम्मच पानी में भिगो दीजिए और सुबह उठकर उस पानी को पी लीजिए, ये बेस्ट होता है। तो किसी न किसी तरीके से आंवले को ज़रूर कंज्यूम करें। डायबिटीज़ के पेशेंट जब लगातार इसका सेवन करेंगे तो एक से दो हफ्ते में उनको उनका ब्लड शुगर लेवल भी सामान्य होता नज़र आएगा। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब।